पहला नंबर क्वेश्चन है, सत्य कथन को चुनना है, राइट स्टेटमेंट को चूज करना है। पहला स्टेटमेंट क्या है, दो घाटियों के हिम विभाजक को एरेटे कहते हैं। और सेकंड स्टेटमेंट है, हिमनद की घाटी को यू आकार की घाटी कहते हैं। तो अब सही उत्तर का चयन कीजिए, एक सही, दो सही, दोनों सही या कोई भी नहीं सही। पहले नंबर क्वेश्चन का जो सही उत्तर है ऑप्शन सी सही है, एक और दो, दोनों की दोनों स्टेटमेंट सही हैं। ठीक है, देखिए हैंड रिटन है, मैं मानता हूँ टाइप्ड नहीं है, प्रयास रहेगा जल्द ही आपको टाइप्ड मैटर भी मिलने लगे। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं और इतना है कि कम से कम पढ़ने योग्य है और आप अच्छे से चीज़ों को कर सकते हैं। बाकी मैं बोलता भी रहता हूँ तो कोई भी वर्ड अगर नहीं समझ में आता तो आप उनको चीज़ों को बोलने से समझ सकते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, सत्य कथन को चुनना है, राइट स्टेटमेंट को चूज करना है। दो स्टेटमेंट हैं। नैनो द्रव का सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण जो है वो घर्षण होता है। और सेकंड स्टेटमेंट है, ताप बढ़ने के साथ द्रव की श्यानता बढ़ती है। तो आप सही उत्तर का चयन कीजिए, एक सही, दो सही, दोनों सही या कोई भी नहीं सही। सभी लोग पूरी ईमानदारी से अच्छे से टेस्ट सीरीज को दीजिए आप लोग और 20 में से 20 करने का प्रयास करिए। सेकंड का ए ऑप्शन सही है, सेकंड का ए, ए का मतलब हो गया पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा आपका गलत है। ताप बढ़ने के साथ द्रव की श्यानता बढ़ती नहीं है, घटती है, ध्यान रखिएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, थर्ड नंबर क्वेश्चन है, वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा। तो कौन सी चीज वस्तु की मात्रा बदलने पर भी अपरिवर्तित रहेगी? ठीक है, बताइए, आयतन, भार, द्रव्यमान, घनत्व। थर्ड नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, थर्ड का सही उत्तर होगा ऑप्शन डी सही है, थर्ड का डी ऑप्शन सही है, घनत्व तो नहीं बदलेगा, ठीक है, डेंसिटी। आइए चौथा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, सत्य कथन को चुनना है, राइट स्टेटमेंट को चूज करना है। पहला स्टेटमेंट है, वायुमंडल में बादल दाब के कारण तैरते हैं। सेकंड स्टेटमेंट क्या है, सागर के जल का घनत्व नदी के जल के घनत्व से अधिक होता है। और थर्ड स्टेटमेंट है, 4 डिग्री सेल्सियस पर पानी का आयतन न्यूनतम होता है। तो अब आप लोग सभी लोग कमेंट करके बताइए कौन सा उत्तर सही होगा। एक, एक दो सही, एक तीन सही, दो तीन सही या तीनों सही। सभी लोग अच्छे से देखिए कौन सा उत्तर सही होगा। चौथे नंबर क्वेश्चन का जो सही उत्तर है ऑप्शन सी सही है। दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट तो सही है, पहला स्टेटमेंट आपका गलत है। वायुमंडल में बादल जो है दाब के कारण नहीं तैरते, घनत्व के कारण तैरते हैं। आइए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, सत्य कथन को चुनना है, राइट स्टेटमेंट को चूज करना है। पहला स्टेटमेंट है, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर 12 मिनट में पहुंचता है। और सेकंड स्टेटमेंट है, एंडोस्कोपी एक संकीर्ण सूक्ष्मदर्शी होता है। तो अब आप लोग सभी लोग कमेंट करके बताइए कौन सा उत्तर सही होगा, एक सही, दो सही या एक दो सही या कोई भी नहीं सही।
पांचवें नंबर क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं, पांचवें का सही उत्तर का चयन कीजिए आप लोग। पांचवें का सही उत्तर है ऑप्शन डी सही है, कोई भी स्टेटमेंट नहीं सही है। क्यों नहीं सही है? पहला क्यों गलत है? सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर 12 मिनट में नहीं पहुंचता है, 8 मिनट पे पहुंचता है। और एंडोस्कोपी एक संकीर्ण सूक्ष्मदर्शी होता है, तो ये भी एक गलत है, ये एक चिकित्सकीय उपकरण होता है, ठीक है। आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। छठवां नंबर क्वेश्चन है, सत्य कथन को चुनना है, राइट स्टेटमेंट को चूज करना है। पहला स्टेटमेंट है वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण धूल कण होते हैं। और सेकंड स्टेटमेंट है लाल रंग प्रकीर्णन, लाल रंग का प्रकीर्णन जो है सबसे कम होता है। तो अब आप लोग सभी लोग सही उत्तर का चयन कीजिए। छठवां नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, छठवें का सही उत्तर का चयन कीजिए। सिक्स का जो सही उत्तर है ऑप्शन सी सही है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट आपके सही हैं, ठीक है। आइए सातवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं, क्षितिज के समीप सूर्य और चंद्रमा के दीर्घ वृत्ताकार दिखाई देने का कारण क्या है? अपवर्तन, प्रकाशकीय भ्रम, व्यतिकरण या ऑप्शन डी उनकी वास्तविक स्थिति। सातवें का जो सही उत्तर है ऑप्शन ए सही है, अपवर्तन के कारण। आइए अगले क्वेश्चन में चलते हैं हम लोग। आठवां नंबर क्वेश्चन है, दो स्टेटमेंट हैं, दाढ़ी बनाने वाले, दाढ़ी बनाने में समतल दर्पण का प्रयोग किया, प्रयोग करते हैं। और सेकंड स्टेटमेंट है मायोपिया को उत्तल लेंस से ठीक करते हैं। ये दो बार लिख गया है दर्पण का प्रयोग या प्रयोग, ये थोड़ा सा गलत लिख गया है, ठीक है, बाकी सही है, दाढ़ी बनाने में समतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। तो सही उत्तर का चयन कीजिए आप लोग, एक सही, दो सही, दोनों सही है, डी ऑप्शन कोई भी नहीं सही। आठवें का जो सही उत्तर है ऑप्शन डी सही है, कोई भी स्टेटमेंट नहीं सही है। दाढ़ी बनाने में समतल दर्पण का प्रयोग करते हैं तो यह स्टेटमेंट गलत है, अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। किसका? अवतल दर्पण का। और आपका सेकंड स्टेटमेंट क्यों गलत है? मायोपिया को उत्तल लेंस से ठीक करते हैं, तो ये उत्तल लेंस नहीं है, अवतल लेंस है, ठीक है। आइए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। नौवां नंबर क्वेश्चन है, फजल अली आयोग का गठन उन्नीस सौ तिरपन में किया गया। और सेकंड स्टेटमेंट है गुजरात का गठन उन्नीस सौ बासठ में हुआ। गुजरात की स्थापना जो की गई उन्नीस सौ बासठ में की गई। तो एक सही, दो सही, दोनों सही या डी ऑप्शन कोई भी नहीं सही। नौवां नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, नौवें का ए ऑप्शन सही होगा आपका। पहला स्टेटमेंट तो सही है, दूसरा आपका गलत है, क्योंकि देखिए गुजरात का गठन महाराष्ट्र और गुजरात जो किया गया था वो 1960 में किया गया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आइए दसवें नंबर पर देखते हैं। दसवां नंबर क्वेश्चन है, सत्य कथन को चुनना है, राइट स्टेटमेंट को चूज करना है। पहला स्टेटमेंट है नागरिकता का प्रावधान संविधान में अनुच्छेद चार से ग्यारह में है। सेकंड स्टेटमेंट है असम में नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचासी के अंतर्गत हुआ और नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन स्वैच्छिक नागरिकता त्याग की अनुमति देता है। तो अब आप लोग सभी लोग सही उत्तर का चयन कीजिए। ऑप्शन है एक दो सही, दो तीन सही, एक तीन सही या डी ऑप्शन कोई भी सही नहीं।
दसवें नंबर का दसवें नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर का चयन कीजिए। दसवें का जो सही उत्तर है ऑप्शन बी सही है। दूसरा और तीसरा, देखिए दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट सही है, पहला स्टेटमेंट आपका गलत है, क्योंकि देखिए नागरिकता का प्रावधान जो है हमारे संविधान में पाँच से अनुच्छेद पाँच से ग्यारह किया गया है, आर्टिकल पाँच से ग्यारह, ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट इसलिए गलत हो जाता है। आइए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है, तीन स्टेटमेंट हैं। जैन महात्माओं को निर्ग्रंथ कहा जाता है, तीर्थकर नेमिनाथ का प्रतीक चिन्ह सर्प था और महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह सिंह था। तो तीन स्टेटमेंट है, तीनों स्टेटमेंट में कौन-कौन से स्टेटमेंट सही हैं इनको आपको बताना है। एक दो सही, दो तीन सही, एक तीन सही या तीनों सही। ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, ग्यारहवें का जो सही उत्तर है ऑप्शन सी सही है, एक और तीन, एक और तीन सही है, दूसरा स्टेटमेंट गलत है। तीर्थकर नेमीनाथ का प्रतीक चिन्ह जो था वो सर्प था, तो यह स्टेटमेंट गलत है, सर्प नहीं था, शंख था, ठीक है, शंख। आइए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। बारहवां नंबर क्वेश्चन है, द्रव्य संग्रह के रचनाकार कौन थे? द्रव्य संग्रह के रचनाकार कौन थे? हेमचंद्र, उमा स्वामी, धर्मभूषण या नेमीचंद्र। बारहवां नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, बारहवें का सही उत्तर है ऑप्शन डी नेमीचंद्र थे, ठीक है, ऑप्शन डी सही है। तेरहवां नंबर क्वेश्चन है, सत्य कथन को चुनना है, दो स्टेटमेंट हैं। श्वेतांबर संप्रदाय के अनुसार महावीर स्वामी विवाहित नहीं थे। और सेकंड स्टेटमेंट क्या है? सेकंड स्टेटमेंट है आपका कल्प सूत्र के रचनाकार मल्लिसेन थे। तो सही उत्तर का चयन कीजिए, एक सही, दो सही, दोनों सही या डी ऑप्शन कोई भी नहीं सही। तेरहवां नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, तेरहवें का सही उत्तर है ऑप्शन डी, कोई भी स्टेटमेंट नहीं सही है। श्वेतांबर संप्रदाय के अनुसार महावीर स्वामी विवाहित नहीं थे, तो यह स्टेटमेंट गलत है, यह महावीर स्वामी विवाहित थे। और दूसरा स्टेटमेंट क्यों, क्यों गलत है? कल्पसूत्र के रचना, रचनाकार जो है मल्लिसेन नहीं है, ये भद्रबाहु हैं। कौन है? भद्रबाहु। चौदहवां नंबर क्वेश्चन है, जैन साहित्य में कितने अंग हैं? इसको आप बताइए कौन सा उत्तर सही होगा, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। फोर्टीन का सी ऑप्शन सही है, बारह अंग हैं जैन साहित्य में। अगला क्वेश्चन है आपका पंद्रहवां नंबर क्वेश्चन है, सत्य कथन को चुनना है। स्यादवाद का संबंध जैन धर्म से है। और सेकंड स्टेटमेंट है महात्मा गांधी सॉरी महावीर का प्रथम शिष्य जमाली थे। तो सही उत्तर का चयन कीजिए। पंद्रहवां नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, पंद्रहवें का जो सही उत्तर है ऑप्शन सी सही है, एक और दो दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, कामाख्या मंदिर कहाँ पर स्थित है? असम में, कोलकाता में, जम्मू में, मध्य प्रदेश में। तो कहाँ पर स्थित है ये आपको बताना है। सिक्सटीन का ए ऑप्शन सही है, सिक्सटीन का ए ऑप्शन सही है, सिक्सटीन का ए सॉरी।
सिक्सटीन का ए ऑप्शन सही है। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, सत्य कथन को चुनना है। पहला स्टेटमेंट क्या है, नयनार वैष्णव थे, और सेकंड स्टेटमेंट है हेलियोडोरस तक्षशिला का निवासी था। अब देखिए ऑप्शन क्या है, एक सही, दो सही, दोनों सही या कोई भी नहीं सही। सही उत्तर का चयन कीजिए, कौन सा उत्तर सही होगा। सत्रहवां नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, सत्रहवीं का सही उत्तर है ऑप्शन बी। बी का मतलब हो गया दूसरा स्टेटमेंट आपका सही है, पहला स्टेटमेंट आपका गलत हो जाता है। नयनार वैष्णव थे तो ये स्टेटमेंट गलत है, नयनार जो थे वो शैव थे, ठीक है। आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं, कालिका पुराण किस धर्म से संबंधित है? कालिका पुराण किस धर्म से संबंधित है? वैष्णव, शाक्त, बौद्ध, जैन। अठारहवां नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, अठारहवें का सही उत्तर है ऑप्शन डी, जैनों से संबंधित है। कालिका पुराण जो है वो जैनों से संबंधित है। आइए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन है आपका, सत्य कथन को चुनना है, राइट स्टेटमेंट को चूज करना है। पहला स्टेटमेंट क्या है, राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना उन्नीस सौ अड़तीस में हु-, में हुई, ठीक है। और दूसरा स्टेटमेंट है वाशिंगटन सहमति उन्नीस सौ अस्सी में बनी। तो सही उत्तर का चयन कीजिए, एक सही, दो सही, दोनों सही है, डी ऑप्शन कोई भी नहीं सही। उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन है, उन्नीसवें का आपका ए ऑप्शन सही है, ध्यान रखिएगा ए ऑप्शन सही है, दूसरा स्टेटमेंट गलत है। वाशिंगटन सहमति जो बनी थी वो उन्नीस सौ पिचासी में बनी थी। कब बनी थी? उन्नीस सौ पिचासी में, नाइनटीन एटी फाइव में। और बीसवां नंबर क्वेश्चन है, भारत में आर्थिक योजना बनाने की शुरुआत स्वतंत्र भारत में कब हुई, किस वर्ष हुई? तो उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ तिरपन। तो कौन सा उत्तर, उत्तर आपका सही होगा, इसको आप चयन कीजिए। बीसवें नंबर क्वेश्चन का जो सही उत्तर है ऑप्शन ए सही है, उन्नीस सौ पचास में शुरुआत हुई थी, ठीक है। एक मुख्य परीक्षा का प्रश्न भी है, सभी लोग लिखने का प्रयास करिएगा। जितना भी आता है, जो भी आपको, जो भी आपने जहाँ से भी जितना भी पढ़ा है उतना आप लिखने का प्रयास करिए। मिश्रित अर्थव्यवस्था पर टिप्पणी करनी है आपको एक सौ पच्चीस शब्दों में, ध्यान रखिएगा, मिश्रित अर्थव्यवस्था पर टिप्पणी करनी है एक सौ पच्चीस शब्दों में, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।